मैं सेक्स्पियर की एक शायरी याद करता हूँ कि मैं इसलिए तुम्हारी भासा शीख रहा हूँ ताकि तुम्हारी ताना शाही का जवाफ दे सकूँ आपका शियाचिन जैसा है, हमारे लिए सुस्ता हुएसा है, आपका लिपुलेट जैसा है, हमारे लिए लत्ताक हुएसा है, आपका कश्मीर जैसा है, हमारे लिए हमारा काला पानी हुएसा है ना, आपका देश प्रेम, देश प्रेम, और हमारा देश प्रेम क्या, आदरणिय जन जन सम्मा पुगन जरूरीशा यह आज तक जैसे मीडिया अगर मेरा बस चलता तो नेपाल में बेंट कर देता मैं इन कम बक्तों को यह कहते हैं कि नेपाल टेरिस्ट का अड़ा बन रहा है आई एसाई की समरक्षन में यहां मदर से चल रहे हैं तो कहां से आए वो टेरिस्ट आपके प्रधान मंत्री कहते हैं कि हमने कोई जंग नहीं जीती तब तक जब तक किसी नेपाली का खुन नहीं बहा हमारे भाई मरे हैं आप लोगों के लिए कारगिल में, कुकर ठांग में, लदाक में, मेजर शेर जंग था पासे लेकर भीम बादुर देवान तक अगर इतियास के पन्ने खोल कर देखेंगे तो हम हर जंग में आपके लिए लड़े हैं और जिसने आपके सरहदों की हिफाज़त की है, मरमर कर आपने उसी की सरहद पर कबजा कर दिया अज मैं जो कहने जा रहा हूँ वो हर इंडियन तक पहुँचन पहुचन आपनी, नहीं लोशना है हलो, इंडिया, मेरा मिस्ट प्रसाइं, फ्रम नेपाल आज मैं जो कहने जा रहा हूँ वो हर इंडियन तक पहुचना जरूरी है, हर इंडियन को समझना जरूरी है मैं प्रातना करता हूँ कि आज जो बात मैं कहने जा रहा हूँ वो इंडिया के हर गली नुकड से, चोक से लेकर बड़े बड़े बंगलों तक पहुचे सारे इंडियन्स तक पॉँचे क्योंकि हर इंडियन को ये समझना जरूरी है कि नेपाल और इंडिया के रिलेशन में ये जो विवाद आ रहा है ये क्या है और क्यों है आदरनिया संपूर्ण रास्टवक्त नेपाली अरूमा मैं यो निवेदन गरना चाहांचू कि यार ली यो विडियो ला जती संक्तों सियर गरनो ला कि नकी सीमा विवाद को बारे मैं तपाई ले रहा मैं ले गफ गरे रहा हम्रा दुख शुका बाणने मात्रे हो यो भारत क जन जन सम्मा पुगन जरूरी शा तिस कारण आज मैं हिंदी मा बोल दे शुका प्यारे हिंदुस्तानी भाईयों और बहरों मुझे अपनी भासा से ही सबसे ज़्यादा प्रेम है नेपाली से मुहाबबत है मुझे लेकिन अगर मैं नेपाली में बोलूँ तो सायद आप ल जर्योग कर रहा हूं मैं सेक्स्पियर की एक्षाइरी याद करता हूं कि मैं इसलिए तुम्हारी भासा सीख रहा हूं ताकि तुम्हारी तानाशाही का जवाफ दे सकूँ आज नेपाल और इंडिया की इस बिवाद के बारे में हर इंडियन को भी समझना जरूरी है कि ये क्यूं है आपके प्रधान मंत्री कहते हैं कि नेपाल और इंडिया का रिलेशन केवल गॉवर्मेंट टू गॉवर्मेंट नहीं है पब्लिक लेवल रिलेशन है इसलिए मैं पब्लिक लेवल पर आप लोगों से कुछ बात करना चाहता हूं मैं बॉर्डर के इशू पर भी नहीं है अरे हम तो आपकी सरहदों पर लड़े हैं आपके प्रधान मंत्री कहते हैं कि हमने कोई जंग नहीं जीती तब तक जब तक किसी नेपाली का खुन नहीं बहा हमारे भाई मरे हैं आप लोगों के लिए कारगिल में कुकर्थांग में लगदाक में मेजर शेर जंग पासे लेकर भीमबादुर देवान तक अगर इतियास के पन्ने खोल कर देखेंगे तो हम हर जंग में आपके लिए लड़े हैं और जिसने आपके सरहदों की हिफाज़त किये हैं मरमर कर आपने उसी की सरहद पर कभजा कर दिया हम कभी भी एंटी इंडियन नहीं थे लेकिन आपकी गवर्मेंट ने कुछ एंटी नेपाल हरकत कर दिये आप लोगों ने दसेरे के रोज नेपाल में नाका बंदी कर दी हर रोज मर्रा के चीजों की किलत हो गई दबाईयों तक की किलत हो गई और हमारे कितने ही मरीजों ने अस्पाताल में छट पटाते हुए दम ने इंडियन इस कोलोनाइज़ेशन मेंटालिटी का आज हम सब एक हैं आप लोगों ने कहा कि हम मदेशी ओं के मामले में नेपाल को जवाफदारी बना रहे हैं ऐसी बात है, अगर मदेशियों की तरफ आप लोगों का इतना ही रुजान है, आपके नेता कहते हैं कि मदेशी लोग हमारे भाई है, हमारा रोटी बेटी का रिष्टा है, ये सब है तो गोर्खा लेंड का अंदोलन जब आप लोगों के देश में चल रहा था, तो हमें भी त हमारे भाई है, उनके साथ भी तो हमारा रिष्टा है, लेकिन नेपाल के किसी लिडर ने गोर्खा लेंड के बारे में बोला, नहीं, no, never, किसी ने नहीं बोला, क्योंकि वो आपका अंदोलनी मामला है, ऐसा समझ कर आपके देश में जब गोर्खा लेंड का आंदोलन हो रह कि कोई भी नेता नेपाल का कोई भी लिडर आप लोगों के खिलाप बोलने की हिम्मत नहीं करता था, पहली बार हमारे प्रधान मंत्री केपी ओली ने हिम्मत की और उन्होंने आपकी नाकावंदी का जवाब दिया, और जब जेडियू ने जब पवन कुमार बर्मा ने ये को ने उस नाके को भी ब्लॉक कर दिया था, जिसके एवज में हमें दसेरे के रोज पर, दसेरे के रोज हमें इतनी तकलिफ सहना पड़ा, तो उस बात से हमारे लोगों के मन में एक खटास बैठ गई, दूसरी बात, आप लोग कहते हैं, आपकी मीडिया कहती है, खास कर ये जो जभी बुद्दिन अंसारी, 26-11 के मुंबई हमले में हैंडलर था, पाकिस्तान में बैठ कर जो कमांड दे रहा था, वो कहां से आया, ये वाज बाइ बॉर्थ इंडियन, आप लोगों के बीच का था वो, जितने भी टेरिरिस्ट है ना, वो आप लोगों के बीच से नि आपके प्रदान मंतरी कहते हैं, नरिंदर मोदी जी कहते हैं कि बॉर्डर हमेशा खुला ही रहेगा, बॉर्डर खुला ही रहे, उसमें हमें कोई आपती नहीं, लेकिन आप ऐसे इलजाम तो मत लगाईए नेपाल में, जितने भी टेरिरिस्ट नेपाल में आये हैं या आये थोड़ी आये, वो आप लोगों के वहां से आये, इस पार आये, तो इसमें हमारा क्या दोस्त? अब मैं बॉर्डर की इशू पर आता हूँ, जो काला पानी का अभी इशू चल रहा है न, वो काला पानी में कोई बिबाद है ही नहीं, उदर कोई डिस्प्यूशन है ही नहीं वो हमारी सरहत है जिस पर आपने जवरदस्ती कबजा कर रखा है, आज से नहीं, साथ, पैंशक साल पहले से कबजा कर रखा है और आपकी मीडिया ने, आपके गवर्मेंट ने आपको दोके में रखा है, वो सिर्फ आपको आजाद भारत का नक्षा दिखा रहे हैं, वो वो नक्षा नहीं दिखा रहे हैं, जो एंगलो गोर्खा वार के बाद, ब्रिटिस और नेपाल के बीच में जो सुगवली ट्रिटी हुई थी, उसके बाद, सन 1827 में, सन 1856 में, और सन 1905 में जो नक्षे बने थे, वो नक्षे आपको कोई नहीं दिखा रहा है, ना आपका मीडि जंट का इशू है, 71 जगों का इशू है, और से आपका सी आचिन जहां पर घास भी नहीं योगता, वहाँ पर आपके 3,000 सेoris रहियeled हूएं, आप लोग लड़े हो भापर 4,000 फीट उपर जाके जहां पर घास भी नहीं योगता, तो आपका सी आचिन जैसा है, हमारे लिए ह हमारा काला पानी हो ऐसा है ना आपका देश प्रेम देश प्रेम और हमारा देश प्रेम क्या हमारी देश प्रेम की हमारे देश वक्ति की कोई बिशाद नहीं कोई आउकात नहीं सिर्फ इसलिए कि हम पाकिस्तान की तरह आप लोगों से लड़ नहीं सकते हमारी कोई मजबूत प्रिटीच के खिलाब मौरचा करते थे नारे लगाते थे。 इतना कोलोनाइजेशन सेन है के बावजूद भी आप लोगों को ये एहसास क्यों नहीं होता? कि जब कोई ताकतवर कमजोर पर जुल्म करता है, तो यहां तर्द होता है, यहां से ज्वाला उठती है, लेकिन ज्वाला उठने के बावजूद भी हम कुछ नहीं करेंगे, ऐसा अधर आप लोग सोचते हैं, तो आप लोग बहुत गलत सोचते हैं, गोर्खा है हम गोर्खा, लजना हमारी खून में हैं, बुझदिल में हैं हम, और काला पानी तो हम लेकर रहेंगे, आपको वहां से हटना ही होगा, क्योंकि इंटरनेशनल विरादरी में आपका और हमारा मुल्क एक है, चाहे आपका मुल्क बढ़ा हो, चाहे हमारा मुल्क छोटा हो, लेकिन इंटरन करता हूँ, निंदा करता हूँ, एक बार नरेंद्र मोधी ने कहा कि मैं इस देश का चौकिदार हूँ तो आपके एक नेता ने ये बोल दिया कि चौकिदार तो हम नेपाल से भी मंगा सकते हैं, शिर्फ चौकिदार की तरह देखते हैं आप हमें, कितना बड़ा रिष्टा है हमारा कितना पुराना कितना हिस्टोरिकल रिलेशन है हमारा, आपके लोग भी तो हमारे यहां आके लोहा शिशी उठाते हैं, कवाड उठाते हैं, लेकिन हम तो कभी ऐसे अलफाज इस्तमाल नहीं करते, हम इज़द देते हैं आप लोगों को पड़ोशी बोलके, तो आपकी गवर्मेंट ने, इसमें इंडियन सिटीजन का कोई दोस नहीं है, इंडिया की अवाम की कोई गलती नहीं है, लेकिन आपके मीडिया ने, आपके गवर्मेंट ने, यह पूरा प्रोपोगांडा फैला रखा है, और आप लोगों को दोगा दे रखा है, 126 पिलर हमार वो पिलर उखाड देते हैं, और जो रात को जो जो नेपाल था जो जमीन, वो सुबह इंडिया बन जाता है अचानत, ऐसे चमतकार हो जाते हैं, और हमारे बॉर्डर आपके लोग, आपकी गवर्मेंट उस पर कवजा कर लेती है, अंत में मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि सारे नेपाली लोग ये चाहते हैं, इंक्लूड मी, हम सब नेपाली ये चाहते हैं कि नेपाल और इंडिया का जो relationship है, जो bilateral relationship है, ये मजबूती से रहे, इसमें ऐसी दरार ना आए, लेकिन अगर ऐसी ही हरकत होती रहेगी, तो सहने की एक सीमा होती है, एक limitation होता है, और ज कभी उसका बाइकट नहीं किया है, आपके serial चलते हैं हमारे यहां, आपके लोग आकर यहां business करते हैं, हमारे लोग जाकर वहां काम करते हैं, तो इस दोस्ती को public level पर बरकरार रखना है, और अगर बरकरार रखना है, तो Indian government को अपनी हरकतों से बाज आना होगा, उसे ये को इज़त ना देना, इसी तरह है, जो आप अपनी जमीन को इतना महबत देते हैं, और दूसरों की संप्रभुता का सम्मान नहीं करते, मैं प्रातना करता हूं कि आज के बाद ये सब चीजें दीरे दीरे ठीक हो जाएंगी, ऐसी नौबत नहीं आएगी कि ये मामला international court में जाना पड़े, मैं सारे नेपालियों की तरफ से ये ही काम ना करता हूं, जै नेपाल, जै पस्पतिनाथ, शुक्रिया, खुष शुक्रिया होने गोड़े, पड़े,